ECONOMICS VIRTUAL CLASSES में आप सभी का स्वागत है। भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास के अंतर्गत आज हम अध्याय पाँच से भारत में मानव पूंजी निर्माण के बारे में विस्तार से अध्ययन करेंगे।
भारत में मानव पूंजी का निर्माण, आज हम इस अध्याय को आ, समझेंगे। इस अध्याय में हम सबसे पहले मानव संसाधन, मानव पूंजी का निर्माण कैसे होता है और मानव विकास की अवधारणाओं को समझेंगे। उसके बाद मानव पूंजी में निवेश, आर्थिक संवृद्धि और मानव विकास के जो संबंध है उसको जानेंगे। शिक्षा और स्वास्थ्य पर सरकारी व्यय की क्या आवश्यकताएँ होती हैं उनको जानेंगे और भारत की शैक्षिक उपलब्धियों की जानकारी हम इस अध्याय से प्राप्त करेंगे। अल्फ्रेड मार्शल ने कहा था कि शिक्षा पर निवेश निजी तथा सरकारी अगर दोनों ही इस पे निवेश करेंगे तो किसी का देश का राष्ट्र समृद्ध बनेगा, क्योंकि जिस राष्ट्र में शिक्षित लोग होंगे वो राष्ट्र ज़्यादा अच्छा तरीक, तरीक, तरक्की करेगा। तो मानव जाति के विकास के लिए उसमें मानव संसाधन का विकास बहुत जरूरी है। मानव के लिए यह जानना बहुत जरूरी है कि उसके कुशल कार्यों से ही देश आगे बढ़ेगा। तो कुशलता, मनुष्य में कुशलता लाने के लिए अच्छे प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है। किसी शिक्षित व्यक्ति के श्रम कौशल अशिक्षित व्यक्तियों से अधिक होता है, अर्थात जो व्यक्ति शिक्षित होता है वो अशिक्षित व्यक्तियों की तुलना में ज़्यादा अच्छा कार्य कर सकता है, क्योंकि उसे तकनीकी ज्ञान की समझ होती है। इसी कारण पहला दूसरे की अपेक्षा अधिक आय का सृजन करता है, अर्थात वो जो लोग अनपढ़ होते हैं या अशिक्षित होते हैं उसकी तुलना में वो ज़्यादा बेहतर कार्य करता है और ज़्यादा मात्रा में धन अर्जित कर सकता है और उसका लाभ देश के आर्थिक विकास या समृद्धि के लिए भी होगा। शिक्षा पाने का प्रयास केवल उपार्जन क्षमता बढ़ाने के लिए ही नहीं किया जाता, बल्कि उससे अधिक लाभ है कि उससे उसका सामाजिक विकास भी होता है, उसकी सामाजिक स्थिति भी उच्च बनती है। तो उससे किसी भी व्यक्ति को अपने जीवन को बेहतर विकल्प के रूप में चयन कर सकता है। व्यक्ति को समाज में चल रहे परिवर्तन को बेहतर समझने का समझ देता है और नए परिवर्तनों को बढ़ाने की समझ देता है। शिक्षित श्रम शक्ति उपलब्ध नई प्रौद्योगिकी को अपनाने में सहायक होती है। अर्थात जिस देश के नागरिक शिक्षित होते हैं और तकनीकी ज्ञान में निपुण होते हैं, वो नई टेक्नोलॉजी, नई प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल कर पाते हैं। और जिस देश में शिक्षा की कमी होती है, वो नए ज्ञान का प्रयोग या नई तकनीक का प्रयोग नहीं कर पाते हैं। जैसे आप इस चित्र में देख रहे हैं कि दो किसान हैं और दोनों किसानों ने दोनों किसान खेती बाड़ी करते हैं, लेकिन पहले वाले किसान की जो उपज है दूसरे की तुलना में अधिक दिखाई दे रही है, क्योंकि इस किसान ने शिक्षित था और इसने खेती में नई तकनीक का प्रयोग किया, जिसके कारण इसकी उत्पादन क्षमता बढ़ी। अब मानव पूंजी क्या है, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारे में कि मानव पूंजी होती क्या है। जिस प्रकार देश के अपने भूमि जैसे भौतिक संसाधनों को कारखाने जैसे भौतिक पूंजी में परिवर्तित कर सकता है, उसी प्रकार कोई भी व्यक्ति को हम डॉक्टर बना सकते हैं, टीचर बना सकते हैं, इंजीनियर बना सकते हैं, और यही किसी देश की संपदा होती है, मानवीय संपदा होती है। इसी को हम मानव पूंजी कहते हैं। मानव पूंजी में हम इसको परिवर्तित कर देते हैं आम नागरिकों को। तो समाज में मानव पूंजी बहुत जरूरी है। जिस समाज में योग्य व्यक्ति हो अधिक होंगे और प्रशिक्षित होंगे, जैसे प्रोफेसर, टीचर, इंजीनियर, तो वो लोग क्या करेंगे, उस देश में बेहतर मानव पूंजी की निर्माण होगा। और पूंजी निर्माण का अर्थ है कि हम मानव संसाधन को मानव पूंजी के रूप में परिवर्तित करने के लिए मानव पूंजी की निवेश करने की आवश्यकता है। अर्थात हर एक देश चाहता है कि उसके देश के नागरिक योग्य बने, जैसे डॉक्टर, इंजीनियर, ठीक है, प्रोफेसर। तो उनके लिए क्या करना पड़ेगा, निवेश करना पड़ेगा, उनको बेहतर शिक्षा देनी पड़ेगी। तो हमारे मन में कई सारे प्रश्न उठते हैं कि मानव पूंजी के स्रोत आखिर है क्या, और क्या किसी देश की आर्थिक समृद्धि और वहां के मानव पूंजी में कोई संबंध होता है? क्या मानव पूंजी के निर्माण का संबंध मनुष्य के सर्वांगीण विकास के लिए भी होता है? भारत में मानव पूंजी निर्माण में सरकार की क्या भूमिका, ये हमारे मन में प्रश्न आते हैं। तो इनको हम धीरे धीरे समझेंगे।
मानव पूंजी के स्रोत, सबसे पहले कि मानव पूंजी के स्रोत क्या है। शिक्षा में निवेश को ही मान्य मानव पूंजी का प्रमुख स्रोत माना जाता है। मतलब मानव का निर्माण करना शिक्षा का काम है। शिक्षा में ज़्यादा पैसा खर्च किया जाएगा तभी किसी देश के नागरिक योग्य और सभ्य बन पाएँगे। तो इसके लिए स्वास्थ्य में निवेश, कार्य के दौरान प्रशिक्षण, प्रबंध सूचना आदि की आवश्यकता होती है। तो शिक्षा पे खर्च करने से क्या होगा कि आ, हमारे देश के नागरिक बेहतर ढंग से सोचेंगे, उनका दृष्टिकोण बदलेगा, कार्यों के प्रति वो निपुण होंगे और उनका विकास होगा। इसलिए सरकार को चाहिए कि शिक्षा पर अधिक से अधिक निवेश करे या कोई भी व्यक्ति आ, अपने बच्चों पे अधिक से अधिक शिक्षा पे खर्च करे। शिक्षा की तरह स्वास्थ्य भी बहुत जरूरी है। जब व्यक्ति स्वस्थ होगा तभी वो कार्य ठीक से कर पाएगा। तो व्यक्ति के साथ साथ देश के विकास के लिए भी स्वस्थ रहना आम नागरिकों का बहुत जरूरी है। किसी भी कार्य को अच्छी तरह से कर सकना एक बीमार व्यक्ति के लिए बहुत मुश्किल होता है। इसलिए चिकित्सा सुविधाएँ सुलभ कराना बहुत आवश्यक है आम नागरिक को। इससे क्या होगा, उसके उत्पादन क्षमता में वृद्धि होगी। तो सरकार को चाहिए कि लोगों को अच्छे स्वास्थ्य के लिए अच्छा पेयजल मिले लोगों को और उनको स्वास्थ्य संबंधी सुविधाएँ मिले। और इसके लिए सरकार को चाहिए कि देश में बहुत सारे चिकित्सालय स्थापित करे, लोगों को चिकित्सा के साथ साथ बीमा निगम, बीमा भी कराए उनका, ताकि समय समय पर वो अपना इलाज कर सके। तो फर्म और कर्मचारियों को जितनी भी हमारी फैक्ट्रीज होती हैं वो भी उनको चिकित्सा सुविधाएँ उपलब्ध कराती हैं और फर्मों के कार्य स्थान से जो कार्यकुशल कर्मचारी होते हैं उन्हें कई प्रकार की सुविधाएँ भी प्रदान की जानी चाहिए। उन्हें प्रशिक्षण देना चाहिए। प्रशिक्षण बहुत जरूरी है। जैसे आपने हमने बताया शिक्षा, स्वास्थ्य जरूरी, उसी प्रकार प्रशिक्षण बहुत जरूरी है। प्रशिक्षण मतलब ट्रेनिंग। अगर हम कर्मचारियों को ट्रेनिंग नहीं देंगे तो उनकी कार्यकुशलता में वृद्धि नहीं होगी। तो कार्यकुशलता बढ़ाने के लिए फर्में या सरकार अपने कर्मचारियों को प्रशिक्षण के लिए कुछ धन खर्च करती है और ये धन खर्च करने से कर, कर्मचारी को लाभ प्राप्त होता है, उसे नई तकनीक ज्ञान के बारे में जानकारी होती है, जिससे फर्मों की उत्पादन क्षमता में वृद्धि होती है।
तो प्रशिक्षण के दौरान किया गया खर्च मानव पूंजी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्रशिक्षण के द्वारा किया गया खर्च मानव पूंजी के निर्माण के लिए बहुत ही ज्यादा लाभदायक होता है। इससे श्रम की उत्पादकता में वृद्धि होती है। दूसरा, लोगों की रोजगार तलाश में लोग पलायन कर जाते हैं। तो ग्रामीण क्षेत्रों में आपने देखा हो कि गाँव में बेरोजगारी बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि वहाँ तकनीकी शिक्षा की कमी होती है। ना तो वहाँ डॉक्टर मिलते हैं अच्छे, ना वहाँ पे इंजीनियर मिलते हैं, ये सारे आप लोगों को शहरों में ही मिलते हैं। तो सरकार को, सरकार या लोगों को चाहिए कि वो ऐसी जगहों पे भी लोगों को प्रशिक्षण उपलब्ध कराए, उनको तकनीकी ज्ञान दे, जिससे उन्हें बार-बार एक स्थान से दूसरे स्थान पर प्रवास ना करना पड़े, एक ही स्थान पर उनको सारी सुविधाएँ मिल जाएँ। इससे जो लागतें होती है उसमें कमी आती है। तो पर, पर, प्रवासन का जो वह है वो पूंजी निर्माण का एक स्रोत है, अर्थात लोगों को अच्छी तकनीकी ज्ञान और उनका अच्छी स्वास्थ्य सुविधाएँ और शिक्षा, ये सभी उनको अगर एक स्थान पर प्राप्त होंगी तो उनको काफी लाभ होगा। व्यक्ति श्रम बाजार तथा दूसरे बाजार जैसे शिक्षा, स्वास्थ्य संबंधी सूचना को प्राप्त करने के लिए भी काफी खर्च करते हैं और उनका क्या वेतनमान है, शैक्षिक संस्थाएँ सही प्रकार के कौशल से में प्रशिक्षण दे रही हैं और किस लागत पे दे रही हैं, यह जानकारी मानव पूंजी में निवेश करने से प्राप्त मानव पूंजी के भंडारण मानव पूंजी के भंडारण का सदुपयोग करने की दृष्टि से बहुत उपयोगी होती है। इसलिए श्रम बाजार तथा अन्य बाजारों के विषय में जानकारी प्राप्त करने पर किया गया व्यय मानव पूंजी निर्माण का स्रोत होता है। इससे पूर्व हम इसमें यह भी देख लेते हैं कि भौतिक और मानव पूंजी में क्या अंतर होता है। भौतिक पूंजी वो पूंजी होती है जो हमें दिखाई देती है, और भौतिक पूंजी में आप बिल्डिंग देखेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर देखेंगे किसी देश का, उसे हम भौतिक पूंजी कहते हैं, जिसमें किसी चीज का निर्माण किया जाए, आयात निर्यात आदि सब। और मानव पूंजी का निर्माण का मतलब होता है लोगों की योग्यता में दक्षताएँ प्राप्त करना, ताकि उससे देश का विकास हो, जैसे विद्यालय और शिक्षा आदि, ये सभी मानव पूंजी कहलाती हैं। मानव पूंजी अदृश्य होती है, जो दिखाई नहीं देती, लेकिन ये हमारे मस्तिष्क में छाई रहती है। तो मानव पूंजी को हम बेच नहीं सकते, उनको हम आ, आ, सेवाओं की बिक्री नहीं की जा सकती। मानव पूंजी के स्वामी को उसके उत्पादन के स्थान पर उपस्थित होना आवश्यक होता है। भौतिक पूंजी को स्वामी से पृथक किया जा सकता है, लेकिन मानव पूंजी को स्वामी से पृथक नहीं किया जा सकता। दोनों पूंजियों में भी गतिशीलता में थोड़ा अंतर होता है। मानव पूंजी ज़्यादा गतिशील नहीं होती है, गतिशील होती है और भौतिक पूंजी में गतिशीलता का थोड़ा अभाव पाया जाता है। जैसे मशीनें हो गई आपकी, उद्योग हो गया, ये आपका भौतिक पूंजी कहलाती है और मानव पूंजी में डॉक्टर, शिक्षक, इंजीनियर ये सब आते हैं। मानव पूंजी और आर्थिक संवृद्धि। अब मानव पूंजी और आर्थिक संवृद्धि मतलब देश के विकास में क्या संबंध है? तो किसी भी देश की राष्ट्रीय आय देश में उत्पादित वस्तु सेवाओं का अंतिम मूल्य होती है। तो राष्ट्रीय आय अगर बढ़ेगी तो उसमें मानव पूंजी का बहुत बड़ा योगदान होता है। एक शिक्षित व्यक्ति का श्रम कौशल अशिक्षित की अपेक्षा अधिक होता है। इस, इसका कारण यह है कि अपेक्षाकृत आय अर्जित वह कर पाता है। आपने देखा होगा कि इंग्लैंड में, अमेरिका में और जापान के लोगों की कार्यकुशलता भारत से बहुत अधिक है, जिनके कारण वहाँ उत्पादन क्षमता भी भारत से कई गुना ज़्यादा है। राष्ट्रीय आय में वृद्धि से भी देश के शिक्षित व्यक्तियों का योगदान अशिक्षित की तुलना में अधिक होगा। एक स्वस्थ व्यक्ति अधिक समय तक कार्य कर सकता है। यहाँ तक कि जो बेचारा गरीब हो या अस्वस्थ हो, उसकी तुलना में जो स्वस्थ व्यक्ति होता है ज़्यादा ज़्यादा समय तक कार्य कर सकता है, उसके कार्य कुशलता भी अधिक होती है। इसके साथ साथ प्रशिक्षण, श्रम बाज़ार की जानकारी, प्रवासन आदि के साथ साथ शिक्षा और स्वास्थ्य व्यक्ति में उपार्जन क्षमता का संवर्धन भी अधिक होता है। तो मानव पूंजी न केवल उत्पादन बढ़ाने में सहायता करती है, बल्कि परिवर्तनों को भी उत्साहित करती है और नवीन प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल भी करना वह जानती है। <coughs> तो शिक्षा समाज में परिवर्तनों, वैज्ञानिक प्रगति को समझ पाने की समझ भी प्रदान करती है। तो इससे क्या होता है, मानव कौशलता में वृद्धि होती है, जिससे आविष्कारों, नव नव परिवर्तनों में सहायता मिलती है। इसलिए शिक्षित श्रम शक्ति की उपलब्धता नवीन प्रौद्योगिकी के लिए अपनाने में सहायक होती है। अर्थात जिस देश के लोग शिक्षित होंगे और तकनीकी दक्षता में निपुण होंगे, वो लोग नवीन प्रौद्योगिकी को अपनाने में उनको आसानी होगी। मानव पूंजी की वृद्धि के लिए आर्थिक संवर्धना होती है। इसे सिद्ध करने के लिए अभी आ, हमारे पास उदाहरण नहीं हैं, लेकिन हम कह सकते हैं कि शिक्षा के माध्यम से और स्वास्थ्य सेवाओं के बेहतर होने से किसी भी देश के नागरिकों का कार्य कुशलता में वृद्धि होती है और उनको मानवीय जो पूंजी का निर्माण होता है, संसाधन होता है, वो काफी अच्छा होता है। हम विकासशील देशों की तुलना विकसित देश से करने पे हमें अधिकतर पता चलता है कि विकासशील देशों में शिक्षा और स्वास्थ्य स्तरों में काफी कमी होती है, जबकि विकसित देशों में ये बहुत अधिक होते हैं। वर्तमान समय में विकासशील देशों में भी जो मानव पूंजी का निर्माण है वो बहुत तेजी से हो रहा है, किंतु उनकी प्रति व्यक्ति वास्तविक आय की वृद्धि उतनी तीव्र नहीं हो पा रही है। अर्थात जो प्रति व्यक्ति आय है, राष्ट्रीय आय तो बढ़ रही है, लेकिन प्रति व्यक्ति आय उतनी तेजी से नहीं बढ़ रही है। ये विकासशील देशों की है, बात है। तो मानव पूंजी और आर्थिक संवर्धना परस्पर एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। अर्थात एक और एक और जहां प्रभावित उच्च आय वर्ग स्तर पर मानव पूंजी के सृजन का कारण बनती है, तो दूसरी ओर उच्च स्तर पर मानव पूंजी निर्माण से आय की संवर्धना में भी सहायता मिल सकती है। तो भारत ने आर्थिक संवृद्धि बढ़ाने के लिए मानव पूंजी निर्माण के महत्व को समझ लिया था, इसलिए सातवीं पंचवर्षीय योजना में भारत ने अपने देश में आर्थिक समृद्धि बढ़ाने के लिए शिक्षा को महत्वपूर्ण स्थान दिया।
शिक्षा तथा स्वास्थ्य क्षेत्रों में के आंकड़े इसमें दे रखे 5.1 हमारे देश में। तो इसमें जैसे प्रति व्यक्ति आय यहाँ पे दिया हुआ है तो उन्नीस सौ इक्यानवे में तीन हज़ार छः सौ सतासी थी, जो बढ़ते बढ़ते दस हज़ार तीन सौ छः हो गई 2001 में। ऐसी मृत्यु दर में भी कमी आई, जो पहले पच्चीस दशमलव एक था, अब वो आठ दशमलव एक हो गई है। शिशु मृत्यु दर में भी कमी आई, एक सौ छियालीस से अब तिरसठ हो गई है, काफ़ी कम हो गई है। और लोगों की महिला पुरुष का जो जीवन प्रत्याशा बोलेंगे जिसको वो पहले सैंतीस दशमलव दो था, अब वो तिरसठ दशमलव नौ, मतलब लोगों की उम्र बढ़ गई है पुरुषों की भी और महिलाओं की और ज़्यादा बढ़ गई है सिक्सटी सिक्स पॉइंट नाइन। साक्षरता दर, एजुकेशन रेट, इसमें पहले बहुत ही कम लोग पढ़े लिखे थे, सोलह दशमलव छः सात उन्नीस सौ इक्यावन में, फिर forty three point five seven, फिर फिफ्टी टू और अब पैंसठ दशमलव बीस है दो हज़ार एक आंकड़ों के अनुसार। अब हमारे देश में पढ़े लिखे लोगों की संख्या में वृद्धि हुई है। ये मानव संसाधन के आंकड़े कहलाते हैं कि हमारे देश में लोगों की स्थिति क्या है। तो इन आंकड़ों के आधार पर हम कह सकते हैं कि हमारे देश में उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर अब तक लगातार मानव संसाधन में सुधार हो रहा है और मानव पूंजी के निर्माण में इससे काफी लाभ मिल रहा है। इसी प्रकार हम और भी आंकड़े हमारे पास हैं। विश्व बैंक ने भी एक अपनी ताजा रिपोर्ट में भारत और ज्ञान, अर्थव्यवस्था, शक्ति और अवसर का सदुपयोग में कहा है कि भारत अपने आप को एक ज्ञान आधारित अर्थव्यवस्था के रूप में परिवर्तित कर सकता है। आप देख रहे हैं कि आज आयरलैंड को विश्व ज्ञान अर्थव्यवस्था का श्रेष्ठ प्रयोग करने वाला देश माना जाता है और भारत में प्रति व्यक्ति आय 2020 में 1000 से बढ़कर 3000 डॉलर हो सकती, एक रिपोर्ट में क्या कहा गया है। तो आज भारत की अर्थव्यवस्था में कुशल श्रमिकों का काफी योगदान रहा है और इसी प्रकार भारत में सरकार ने आईटीआई, आईआईटी, एमबीए और इसका पॉलिटेक्निक, बहुत सारे तकनीकी इंस्टीट्यूट चलाकर देश में जो मानव पूंजी निर्माण है उसको काफ़ी बढ़ाया है, जिसके कारण आज आप देख रहे हैं कि भारत में भारत सॉफ्टवेयर आईटी क्षेत्र में काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। तो ये सब ज्ञान आधारित अर्थव्यवस्था का ही कमाल है। तो इसमें हम देखते हैं कि भारत ने पिछले दशक में सॉफ्टवेयर उद्योग, जो मैंने आपको बताया, तकनीकी ज्ञान पर आधारित होता है, बहुत ही अच्छी प्रगति करी। आज भारत के सॉफ्टवेयर इंजन अमेरिका, यूरोप में, चीन में आदि देशों में काफ़ी उनकी डिमांड है।
तो सूचना प्रौद्योगिकी का प्रयोग करके भारत ने अपने ज्ञान आधारित अर्थव्यवस्था में परिवर्तित कर दिया और कुछ ग्रामीण द्वारा ईमेल आदि का प्रयोग करके अब गाँव क्षेत्रों में भी तकनीकी ज्ञान का प्रयोग हो रहा है, जिससे जस, जिस प्रकार किसान आज मोबाइल और वेदर रिपोर्ट आदि के माध्यम से और सॉइल आदि के माध्यम से अपने खेतों की जानकारी भी ले रहे हैं, बाजारों से की जानकारी भी ले रहे हैं। तो ये सब ई प्रशासन और तुम्हारा टेक्नोलॉजी बेस्ड सूचना प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल हमारे देश में हो रहा है। तो भारत ने अपने श्रम कौशल को बढ़ाया है, जिसके कारण आज भारत ज्ञान आधारित अर्थव्यवस्था के रूप में उभरा है। मानव पूंजी और मानव विकास, ये दोनों सब मिलते जुलते हैं, लेकिन मानव पूंजी की अवधारणा शिक्षा श्रम की उत्पादकता बढ़ाने का माध्यम मानती है। मानव विकास इस विचार पर आधारित है कि शिक्षा और स्वास्थ्य मानव कल्याण के अभिन्न अंग है, क्योंकि जब लोगों में पढ़ने लिखने तथा स्वस्थ जीवन यापन की क्षमता आती है, तभी वह ऐसी अन्य चयन करने में सक्षम हो पाते हैं जिन्हें वे महत्वपूर्ण मानते हैं। मानव पूंजी का विचार मानव को किसी साध्य की प्राप्ति का साधन मानता है, अर्थात उत्पादन में वृद्धि का। तो इसके अनुसार शिक्षा स्वास्थ्य पर किया गया निवेश अनु उत्पादकीय है, अगर उसमें वस्तु और सेवाओं के निर्गत में वृद्धि ना हो। मतलब दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि मानव पूंजी को अनुपादित माना गया है जब तक उनकी कार्य क्षमता का उपयोग वस्तु और सेवाओं में वृद्धि ना हो। तो मानव विकास के परिप्रेक्ष्य में मानव स्वयं साध्य भी है। भले ही शिक्षा, स्वास्थ्य आदि पर निवेश श्रम की उच्च उत्पादकता में सुधार नहीं हो, किंतु उसके माध्यम से मानव कल्याण का संवर्धन होना चाहिए। ये जरूरी नहीं है कि हम शिक्षा स्वास्थ्य से मनुष्य की कार्यकुशलता बहुत ज्यादा बढ़ा दें, लेकिन एक चीज का महत्व बहुत अधिक होता है कि शिक्षा से मानव कल्याण की वृद्धि होती है। श्रम की उत्पादकता में सुधार के पक्ष में अनदेखा करते हुए बुनियादी शिक्षा और बुनियादी स्वास्थ्य सुविधाओं का अपना अलग महत्व हो जाता है। इस दृष्टि से प्रत्येक व्यक्ति का बुनियादी शिक्षा और स्वास्थ्य सुविधाओं पर अधिकार सिद्ध हो जाता है। दूसरे शब्दों में हम कहेंगे कि समाज के प्रत्येक सदस्य का साक्षरता होना तथा स्वस्थ जीवन जीने का पूरा अधिकार है हर व्यक्ति को। तो सरकार तथा निजी व्यक्तियों द्वारा इसके लिए प्रयास किए जाने चाहिए कि उनके देश के नागरिक शिक्षित तथा स्वस्थ हों, ताकि देश में सामाजिक और तकनीकी संवर्धना में वृद्धि होती रहे। भारत में मानव मानव पूंजी निर्माण की अपार संभावनाएँ।
तो भारत के संदर्भ में हम कहेंगे कि भारत में मानव पूंजी के निर्माण की बहुत अधिक संभावना है, क्योंकि भारत में अभी शिक्षा का स्तर, लोगों का साक्षरता दर, स्वस्थ आदि में अभी काफ़ी कमियाँ हैं। तो मानव पूंजी का निर्माण, स्वस्थ कार्य स्थल प्रशिक्षण, प्रवासन तथा सूचना निवेश आदि में वृद्धि की आवश्यकता है। इनमें से शिक्षा, स्वास्थ्य मानव पूंजी के निर्माण के सबसे महत्वपूर्ण साधन होते हैं और इसके लिए आ, सरकार ने इन साधनों को केंद्र, राज्य और स्थानीय निकायों में विभाजित किया है। भारत के संविधान के सभी स्तर के प्रशासनिक निकायों के कार्य दायित्वों को भी ये स्पष्ट निर्धारण किया गया है कि शिक्षा और स्वास्थ्य शिक्षा और स्वास्थ्य तथा प्रशासनिक आदि का जो खर्च है वो राज्य और केंद्र दोनों बराबर से वहन करेंगे। तो भारत में शिक्षा और स्वास्थ्य की व्यवस्था की देखरेख कौन करता है? तो भारत में शिक्षा क्षेत्र के विश्लेषण से पूर्व यहाँ हम शिक्षा और स्वास्थ्य क्षेत्रों में सरकार के हस्तक्षेप की आवश्यकता पे विचार करेंगे। तो इसमें मोटे तौर पे कह सकते हैं कि शिक्षा और स्वास्थ्य पर केंद्र तथा राज्य सरकारें तथा स्थानीय निकाय तीनों मिलकर कार्य करती हैं। तीनों ही देश के जो ये क्षेत्र है तीनों, इसमें क्या करती है, बराबर खर्च करती है ताकि देश में मानव पूंजी का निर्माण ठीक प्रकार से होता रहे और श्रमिक का भी विकास होता रहे। तो सरकार ने सेवाओं और शिक्षा की जो लागतें आती हैं, जो बढ़ती हैं समय समय के अनुसार, उनको वहन करने की क्षमता स्वयं अपने लिए भी रखी है और राज्य सरकारों को भी समय समय पर निर्देश दिया है कि किस प्रकार वो लोग इस प्रकार के खर्चे में सुधार लाके मानव कौशल का विकास कर सकें। भारत में शिक्षा क्षेत्र का नियम संघ और राज्य स्तर पर शिक्षा मंत्रालय तथा राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग और अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद जैसी संस्थाएँ कर रही है। तो भारत में जितनी भी शिक्षा का जो क्षेत्र है उसको कुछ हिस्सों में बांट दिया गया, जैसे राज्य स्तर पर और केंद्रीय स्तर पर राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान, विश्वविद्यालय यूजीसी और अखिल भारतीय तकनीक शिक्षा परिषद आदि संस्थाएँ इसको शिक्षा के क्षेत्र को संभाल रही हैं।
स्वास्थ्य क्षेत्र का नियमन भी संघ और राज्य स्तर पर स्वास्थ्य मंत्रालय तथा विभिन्न स्थानीय स्वास्थ्य विभाग तथा भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद आदि कर रहे हैं। तो शिक्षा और स्वास्थ्य में आपने देखा कि कौन-कौन से संगठन इसके लिए कार्य कर रहे हैं। हमारे जैसे विकासशील देश में जहाँ जनसंख्या का विशाल वर्ग गरीब रेखा से नीचे जीवन यापन कर रहा हो, ऐसे में कई लोग बुनियादी शिक्षा और स्वास्थ्य देखभाल सुविधाओं पर पर्याप्त व्यय नहीं कर पाते। इसलिए नहीं कर पाते, आपने देखा होगा जो लोग गरीब होते हैं वो लोग आ, उनका मुख्य उद्देश्य सबसे पहले जीवन निर्वाह है, तो उनके बच्चे ज़्यादा पढ़ाई नहीं कर पाते, बल्कि बीच में पढ़ाई छोड़कर काम धंधों में लग जाते हैं। ऐसी वो अपने स्वास्थ्य पे खर्च नहीं कर पाते क्योंकि उनकी आमदनी बहुत ज़्यादा कम है। तो उच्च शिक्षा का भार बहुत ज़्यादा होता है जिसे हर एक व्यक्ति वहन नहीं कर पाता। ऐसी स्वास्थ्य का भी वह खर्चा बहुत अधिक होता है, लेकिन सरकार ने शिक्षा और स्वास्थ्य सेवाओं को आम नागरिक का अधिकार मान लिया है। तो इसके लिए सरकार को भी प्रयास करना होता है कि वो इन लोगों को कम से कम मूल्य पर शिक्षा दे, जैसे सरकारी विद्यालय हो गए और सरकारी अस्पतालों में वो अपना स्वास्थ्य का स्व, अपने को दिखा सकते हैं। और इसके साथ सरकार उनके लिए अब कई प्रकार की हेल्थ योजनाओं का भी निर्माण कर रही है ताकि लोगों को उन योजनाओं से लाभ मिल सके जिनकी आमदनी बहुत कम है। तो सरकार ने लक्ष्य रखा है शत प्रतिशत साक्षरता और भारतीयों के लिए केंद्र और राज्य सरकारों द्वारा शिक्षा और स्वास्थ्य पे खर्च करने का एक लक्ष्य रखा है। शिक्षा पर सार्वजनिक व्यय में वृद्धि। तो वर्तमान समय पे हम देखते हैं कि हमारे देश में जिस प्रकार की जनसंख्या है और साक्षरता दर कम है, तो उस हिसाब से हमारे देश में शिक्षा पे खर्च कम हो रहा है, जबकि अन्य देशों में भारत की तुलना में बहुत अधिक धन शिक्षा पे खर्च किया जाता है। तो हमारे यहाँ प्राथमिक और आपके प्राथमिक और माध्यमिक में काफ़ी खर्च किया जाता है धन, और उच्च शिक्षा संस्थानों में हमारे यहाँ थोड़ा व्यय कम किया जाता है सरकार द्वारा, किंतु प्रति विद्यार्थी किंतु प्रति विद्यार्थी उच्चतर शिक्षा पर व्यय प्राथमिक शिक्षा की तुलना में अधिक है।
और इसका अर्थ यह नहीं कि वित्तीय संस्थानों को हम उच्चतर शिक्षा से प्राथमिक शिक्षा की ओर कर देना चाहिए, इसका मतलब ये नहीं। लेकिन हमारे यहाँ प्राथमिक क्षेत्र में बहुत ज़्यादा धन खर्च किया जाता है, छात्रों को मिड डे मील भी दिया जाता है। जैसे जैसे हम विद्यालय शिक्षा की ओर आगे बढ़ेंगे तो उच्चतर शैक्षिक संस्थानों से प्रशिक्षित प्रशिक्षित और अधिक शिक्षकों की आवश्यकता होती है। अतः शिक्षा के सभी स्तरों पर व्यय में वृद्धि होनी चाहिए। अर्थात सरकार को केवल प्राथमिक में ही नहीं बल्कि माध्यमिक और उच्चतर शिक्षा में भी खर्च करना चाहिए। राज्यों में जो शिक्षा पे खर्च किया जाता है उनमें भी बहुत ज़्यादा विभिन्नताएं हैं। जैसे लक्षद्वीप में जो शिक्षा में खर्च किया जाता है उच्च स्तर पर तीन हजार चार सौ चालीस है, वहीं बिहार में केवल तीन सौ अट्ठासी रुपये ही शिक्षा पे खर्च किया जाता है। तो ये बहुत अधिक विषमताएं हैं जिसके कारण आज बिहार में जो साक्षरता दर है वो काफ़ी कम है और इसकी तुलना में लक्षद्वीप में बहुत अधिक है। तो इससे भी मानव संसाधन में प्रभाव पड़ता है। तो शिक्षा के अवसर शैक्षिक उपलब्धता में भारी अंतर हो जाता है। तो देश में विभिन्न आयोगों द्वारा शिक्षा के स्तर को उठाने के लिए कई सारे आयोग बने बीच-बीच में और उन्होंने सिफारिश करी कि शिक्षा में छः प्रतिशत जो सरकार प्रतिवर्ष शिक्षा पे खर्च करती है धन बजट का, उसे बढ़ाया जाए। तो हमारे छियालीसवें संविधान संशोधन द्वारा छह से चौदह वर्ष के आयु बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का मौलिक अधिकार घोषित किया गया। ये इसलिए किया गया ताकि हमारे देश में बच्चों को शिक्षित किया जा सके, वो ना कि उद्योग धंधे में लगाया जा सके। तो चौदह साल से नीचे वर्ग के बच्चों को उद्योग धंधों में नहीं लगाया जा सकता, उन्हें शिक्षा देना एक मौलिक अधिकार है। हर राज्य को भी उन्हें शिक्षित करना चाहिए। भविष्य की संभावनाएं, भविष्य में क्या-क्या संभावना हो सकती हैं? तो सबके लिए शिक्षा अभी एक भारत में सपना है, क्योंकि अभी भारत में कम से कम बीस परसेंट लोग ऐसे हैं जो शिक्षित नहीं हैं। तो एक ये चैलेंज है भारत के लिए। तो क्योंकि भारत का जो संविधान था 1950 में बना था और उसके अंदर 14 वर्ष की आयु के बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया है। भारत में शैक्षिक उपलब्धियां, इसमें देखते हैं कि जो वयस्क साक्षरता दर है 15 वर्ष से अधिक आयु के साक्षरता दर को पहले 61.9 था 90 में, जो बढ़कर आपका 84, 68.4 हुआ 2000 में। महिलाएं पहले काफ़ी कम पढ़ी लिखी थी, अब वो भी 45.4 हो गई हैं।
इसी प्रकार प्राथमिक शिक्षक का देखेंगे 78 का 85, 61 का 69 और युवा में देखेंगे 76.6, 79.7, 54.2 और 64.8। तो भारत में जो शैक्षिक है दर है वो लगातार बढ़ रहा है, चाहे वो वयस्क हो, चाहे प्राथमिक हो, चाहे युवा हो, तीनों में हमने अध्ययन किया तो उसमें बढ़ रहा है। इसके साथ साथ लिंग समता पहले से बेहतर, अब साक्षरता दर में महिला पुरुषों के बीच का अंतर भी कम हो रहा है। पहले महिला पुरुष में अंतर बहुत ज्यादा था कि महिला कम पढ़ी लिखी होती थी और पुरुष अधिक, जो अब धीरे धीरे कम होता जा रहा है। नारी शिक्षा को भारत में विशेष प्रोत्साहन दिया गया है और नारी शिक्षा की आर्थिक स्वतंत्रता और सामाजिक स्तर में सुधार आया है। साथ ही स्त्री शिक्षा, प्रजनन दर, स्त्रियों व बच्चों के स्वास्थ्य देखभाल पर अनुकूल प्रभाव डालती है। इसलिए सरकार ने महिलाओं, खासकर छात्राओं की शिक्षा निःशुल्क की गई है। आप सरकारी विद्यालय में जाएंगे तो वहाँ पे बारहवीं क्लास तक जो लड़कियाँ होती हैं उनकी शिक्षा पूर्णतः निःशुल्क है। उच्च शिक्षा लेने वालों की कमी, लेकिन भारत में शिक्षा का जो पैरामीटर बनाया जाता है बहुत नुकीला है। वो ये दर्शाता है कि उच्चतर शिक्षा स्तर तक बहुत कम लोग ही पहुंच पाते हैं। उसके बहुत सारे कारण हैं। शिक्षित युवाओं की बेरोजगारी दर भी बहुत ज़्यादा है भारत में, पढ़े लिखे लोग ज़्यादा बेरोजगार हैं। और राष्ट्रीय प्रतिदर्शन सर्वेक्षण आंकड़ों के अनुसार शिक्षा प्राप्त युवाओं में वर्ष 2000 में बेरोजगारी की दर 7.1 थी, जो बहुत ज़्यादा बेरोजगार थे। जबकि प्राथमिक शिक्षा प्राप्त वर्गों में बेरोजगारी की दर 1.2 पॉइंट टू प्रतिशत थी। तो इसी कारण से बहुत सारे लोग आगे पढ़ाई जारी नहीं रखते, क्योंकि उन्हें पता आगे पढ़ने के बाद भी रोजगार मिलने में बहुत ज़्यादा कठिनाई आती है। साथ ही हमारी जो उच्च शिक्षा है बहुत ही महंगी है, तो बहुत सारे जो हमारे निर्धन लोग हैं वो उसका खर्च नहीं उठा पाते। जैसे इंजीनियरिंग आपकी, डॉक्टर इंजीनियरिंग हो गई आपकी, या एमबीए हो गया, या बीटेक हो गया, बी फार्मा, ये सब बहुत ज़्यादा खर्चीले कोर्स हैं जिनको आम आदमी वहन नहीं कर पाता है। तो सरकार को उच्च शिक्षा के लिए भी अधिक धन आवंटित करना चाहिए तथा उच्च शिक्षा संस्थाओं के स्तर में सुधार लाना चाहिए ताकि वहां पढ़ रहे छात्रों को रोजगार मिल सके और इनकी फीस भी कम होनी चाहिए। कम फीस में उच्च क्वालिटी की एजुकेशन सरकार को देनी चाहिए। तो निष्कर्ष के रूप में हम कह सकते हैं मानव पूंजी निर्माण और मानव विकास के आर्थिक सामाजिक लाभों से सभी परिचित हैं। भारत में केंद्र और राज्य सरकार शिक्षा, स्वास्थ्य क्षेत्रों के विकास के लिए पर्याप्त वित्तीय व्यवस्था का प्रावधान करती आ रही है। शिक्षा और स्वास्थ्य सेवा समाज के सभी वर्गों को सुनिश्चित रूप से सुलभ करानी चाहिए, तभी देश का आर्थिक विकास संभव होगा। भारत के पास वैज्ञानिक तकनीकी ज्ञान शक्ति है।
समय की मांग के अनुसार गुणवत्तापूर्ण शिक्षा सभी को उपलब्ध करानी चाहिए और इसके साथ साथ प्रत्येक देश के प्रत्येक नागरिक को स्वास्थ्य संबंधी तकनीकी ज्ञान आदि की भी जानकारी होनी चाहिए।
अर्थशास्त्र विषय को और अच्छे से समझने के लिए आप मेरे YouTube चैनल को दिए हुए लिंक पर सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके साथ मेरे YouTube चैनल को आप मोबाइल से भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।